आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Hello Friends, Question पूछा है To Protect a Forest means to conserve air, soil and water Forest को Protect करना मतलब Soil, Water और Air को Conserve करना यह हमें क्या करना है, explain करना है देखिए, Forest जो है, यहाँ पे First Air को Conserve करना मतलब क्या कि जो Plants होते हैं, वो करेंगे Photosynthesis और इस Photosynthesis के दोरान, Carbon Dioxide जो की एक, हम बोल सकते हैं कि Greenhouse ग्यास है इसे क्या किया जाता है, अंदर लिया जाता है और Oxygen जो है, इसे Release किया जाता है तो जो भी Oxygen हमारे Air में प्रेजेंट है वो Animals के लिए और खुद Plants के लिए भी बहुत Important है Respiration के लिए, तो Air की जो Health है वो Plants decide करेंगे, Plants की Quantity decide करेंगे दूसरा, Soil Soil जो है, क्योंकि Plants के Roots ये Soil में Deep Anchor हो जाएंगे और इसकी वज़े से Binding of Soil हो जाएगा Binding of Soil और इसके वज़े से जो Soil Erosion है ये क्या हो जाएगा? Decrease हो जाएगा और Next हम बोल सकते हैं कि Water का Conservation कैसा होगा? तो जो भी Dense Forest होते है तो वहाँ पे Water ये Flow जो है, वो होता है Slow Water Flow ये हो जाएगा Slow और इसके वज़े से Underground Water Level इंक्रीज हो जाएगी तो कि पूरा Water ये जमीन के अंदर चला जाएगा और Underground Water ये हो जाएगा इंक्रीज हो जाएगा Transpiration होता है Forest की वज़े से और Underground Water भी जादा हो जाएगा तो Transpiration की वज़े से Rainfall बढ़ जाएगा और Water साइकल जो है जिससे हमारा Environment नॉर्मल है ये भी क्या हो जाएगा? नॉर्मल हो जाएगा या Water साइकल कम्प्लीट हो जाएगा इन प्लांट्स की वज़े से तो इस तरह से हम बोल सकते हैं कि Air, Soil and Water में जो मतलब Forest का Protection मतलब Healthy Air, Healthy Soil and Healthy Water Thank you